पोलिश मूल के एक विद्वा करोडपती फ्रांसस बाटेक ने फ्रांस में प्रवास के बाद निर्मान उद्योग में अपनी सफलता हासिल की. मोनाकों में बसने के बाद वो एक परिवार का पालन पोशन करता है जिसमें दो बेटे फिलिप और अलेकजंडर और स्टेला नाम की एक बेटी शामिल है. अपनी समरिध जीवन शैली के बावजूद भाई बेहनों में से कोई भी सार्थक काम में सनलग नहीं होता है और अपनी फिजूल खर्ची की आदतों को बनाय रखने के लिए केवल अपने पिता की संपत्ती पर निर्भर रहता है. अलिक जिंड्रे का लापरवाः पलायन सभी उम्र की महिलाओं के साथ मुलाकात के लिए कक्षाओं को छोड़ना जिम्मेदारी के प्रती परिवार की उपेक्षा का प्रतीक है. स्टेला अंतहीन खरीदारी में व्यस्त रहती है, जबकि फिलिप मनमोजी व्यापारिक उपक्रमों की ओर प्रवरित होकर कम्पनी के भीतर अपने कर्तवियों की उपेक्षा करता है. फ्रांसिस अपनी पत्नी की मृत्यू से व्यथित, अपने बच्चों को अनुशासित करने के लिए संगर्श करता है, उनकी अनुपस्थिती में उनके अनियंतरित व्यवहार को सहन करता है. जब फिलिप एक हास्यासपद व्यावसायक अवधारना का प्रस्ताव रखता है, तो फ्रांसिस उसे डाटने में जिजगता है, जिससे उसके मित्र फेरुसियों को इस विचार की बेतुकीता को उजागर करने के लिए प्रेरित किया जाता है. जैसे ही बाटैक हवेली स्टेला की जनम दिन की पार्टी से गुलजार होती है, सतह के नीचे तनाव बढ़ जाता है. फ्रांसिस को अपने बच्चों की कमियों का सामना करने में कठिनाई होती है, जो उसकी उदार्ता के लिए फेरुशियों की भर्ट्सना के कारण और भी बढ़ जाती है. एश्वर्ये के बीच स्टेला अपने आलसी प्रेमी हुआन कालोस से परिशान हो जाती है. निराश होकर स्टेला रसोई में चली जाती है और उसका सामना मैथ्यास से होता है, जो उसके इरादों का सपश्ट रूप से आकलन करता है. इस बीच फ्रांसिस अपनी दिवंगत पत्नी के बारे में सोचते हैं और अराजकता के बीच सांत्वना तलाशते हैं. फ्रांसिस को एक और रहस्य उदघाटन का सामना करना पड़ता है, फिलिप के अविवेक को सोचल मीडिया पर सभी के लिए कैद कर लिया गया. एलिकजिंडर के क्रोधित प्रिंसिपल के आगमन ने पहले से ही उथल पुथल भरी शाम में अराजकता की एक और परत जोड़ दी, जिससे एलिकजिंडर के अपराधों की सीमा उजागर हो गई. स्कूल के प्रिंसिपल ने कहा कि उन्होंने आगामी विवाद को समझे बिना एहसान के रूप में एलिकजिंडर को स्विकार कर लिया था. चुंकि वो भी प्रिंसिपल की बेटियों के साथ सोता रहा है, एलिकजिंडर फिर उन दोनों को अपने पास लेकर सीडियों के शीर्ष पर आ जाता है. फ्रांसिस को अपने उपर जिम्मेदारी का बोज महसूस हुआ. इतनी असफलताओं के बाद उन्होंने सोचा था कि यह संस्था उनके बच्चे को स्वीकृती का दूसरा अवसर प्रदान करेगी. हालां कि अब भ्रम की स्थिती पैदा हो गई और फ्रांसिस को महसूस हुआ कि उसका तनाव स्तर अब तक की उच्चतम स्तर पर था. हंगामे के बीच अच्चानक दिल का दौरा पढ़ने से फ्रांसिस के शरीर ने तनाव के आगे समर्पन कर दिया. जब वो अस्पताल आया तो उसका वफादार दोस्ट फेरुशियो उसके बिस्तर के पास खड़ा था. लेकिन रिकवरी में भी उथल पुथल जारी रही. फ्रांसिस के बच्चे आ गए, उनकी नोगजोंक से वातावरन भर गया और उसका दिल एक बार फिर धड़कने लगा. भारी मन से, फेरुशियों ने उन्हें बाहर निकाला और फ्रांसिस को उनके परिवार की दयनी अस्थिती पर विचार करने के लिए छोड़ दिया. दो महीने बाद, भाई बहन घर लोटे, लेकिन खुद को बाहरी दुनिया से कटा हुआ पाया. अवरुध क्रिडिट काड और मूख फोन ने उनका स्वागत किया, जबकि पुलिस की बढ़ती उपस्थिती आस्न खत्रे का संकेत दे रही थी. भागने की हताश कोशिश में, फ्रांसिस ने अपने बच्चों को मार्सिले में भागने के सासी प्रयास के लिए एकठा किया. धमकियों और जबर्दस्ती ने उनकी आजादी का मार्ग प्रशस्त किया, लेकिन गंभीर वास्तविक्ता जल्द ही सामने आ गई. धन के दुरुपयोग ने उनकी कंपनी को बरबाद कर दिया था और अब वे कानून से भगोड़े थे. फेरुशियों के लापता होने से उनकी दुर्दशा पर संदेह और बढ़ गया. अपने संदेह को दूर रखने के लिए दृड संकल्पित फ्रांसिस ने पहचान से बचने के लिए उनके सेल फोन चबत कर लिये. मारसिले पहुचने पर उनकी विशेशाधिकार प्राप्त परवरिश और उनके आसपास के विनम्र जीवन के बीच विरोधाभास ने उन्हें बेचैनी से भर दिया. उनके पिता का बचपन का घर, जो अब अपने पूर्व स्वकी चाया है, उनके अस्थाय आश्रय के रूप में कारे करता था, जो दोशपोर्ण, लाइट बल्ब और साजा बिस्तरों के साथ उनकी गिरी हुई स्थिती का प्रतीक था. तली हुई ब्रैड के अल प्रात्रिभोज में, फ्रांसेस ने कठोर सत्य को उजागर किया, उन्हें जीवित रहने के लिए काम खोजने की आवश्चक्ता थी. अगले दिन, जैसे ही मारसिले में सुभा हुई, फ्रांसेस ने अपने जीर्ण शीर्ण आवास की देखभाल करते हुए अपने बच्चों को रोजगार की तलाश में बाहर भेज दिया. उनकी नई वास्तविक्ता में यहां तक की सबसे सरल कार्य भी चुनोती पूर्ण साबित हुए, जिससे उन्हें अपनी कठिनायों का सामना करने के लिए मजबूर होना पड़ा. स्टेला ने अपने पिता की इच्छा के विरुद्ध एक अजिन्बी का फोन उधार लिया, जो विद्रो का एक छोटा सा कार्य था. इस बीच, अलिक जिन्डरे को नौकरी की तलाश में अस्वीकृती का सामना करना पड़ा, और फिलिप के स्वच्छता के प्रती उदासीन दृष्टिकोंड ने उनके गरीबी में उतरने को उजागर किया. पूर्व विशेशाधिकारों ने उन्हें इस अपरिचित दुनिया में बहुत कम सुरक्षा प्रदान की, क्यूकि उनके परिवार का किलाड है गया, जिससे वे जीवन की कठोर वास्तविक्ताओं के प्रती असुरक्षित हो गए. फिलिप की वित्तिय सहायता की तलाश कड़वी निराशा में समाप्थ हुई क्यूकि उसके दोस्त की अस्वीक्रती ने उसके भ्रम को तोड़ दिया. इस बीच, अलिक जिंडरे और फिलिप खाली हाथ घर लोटाए, उनकी नौकरी की तलाश में कोई सफलता नहीं मिली. विला सेतापूर्ण बैगों से लदी लेकिन जीविका से रहेट स्टैला की वापसी ने भाई बहनों की बीच गर्मा गरम टकराव को जन दिया. प्रतिशोद की आवेश में, फिलिप ने अपने नए पाए गए खजाने पर साबुन छिड़क दिया, जो उनकी ढहती दुनिया में प्रतिशोद का एक छोटा सा कार्य था. अराजकता की बीच, अप्रत्याशित सहयोगी उभरे. मार्गुराइट और मेथियास ने स्टेला की संकटपून कॉल का जवाब दिया, सहायता और अफसर की पेशकश की. मेथियास ने आशा की एक किरन प्रदान करते हुए स्टेला को अपने रिस्तरा में साक्षातकार के लिए आमंतरित किया. फ्रांसिस द्वारा मार्गुराइट से वित्तिय सहायता से इनकार करने के बावजूद, गोपनियता के उनके वादे ने उनकी गरिमा को बरकरार रखा. अगले दिन, स्टेला ने द्रिड संकल्प के साथ चुनौतियों का सामना करते हुए एक वेट्रिस के रूप में अपना परीक्षन शुरू किया. निराशाओं के बावजूद, वो द्रिड संकल्प के साथ अपने परिवार के अस्तित्व का भार उठाती रही. इस बीच, फिलिप की यात्रा उन्हें एक नौकरी एजेंसी तक ले गई, जहां उनका सामना कठोर वास्तविक्ता से हुआ. बाइक टैक्सी ड्राइवर के रूप में एक पद स्विकार करते हुए, वो अपने कारियों के परिणामों से जूचता रहा. एक बाइक टैक्सी ड्राइवर के रूप में फिलिप का संघर्ष अपने चरम पर पहुँच गया जब उनके प्रतिद्वंध्वी मालेक ने लगातार उनके ग्राहकों को चुराने की कोशिश की. इस बीच, फेरुशियों की एक गुप्त यात्रा ने फ्रांसिस को उनकी परिशानियों से थोड़ी रहत दी, हालांकि इसमें शामिल होने के प्रती उनकी प्रारंभे कानिच्छा स्पष्ट थी. हालांकि जब उन्होंने भव्य दावत का स्वाद चखा, तो फ्रांसिस की प्रिर्णाई जांच के दाएरे में आ गई, जिससे उनके असली रादों पर संदे पैदा हो गया. घर में अशान्ती के कारण उनकी राहत के क्षंड नश्ट हो गए, जिससे एलेकजिंडर की उपिक्षा पून व्यवहार का पता चला. अपने बेटे को आगे की जांच से बचाने के लिए बेताब, फ्रांसिस ने जल्दबाजी में एक कवर अप तैयार किया, जो सामाने स्थिती के भ्रम को बनाये रखने का एक कमजोर प्रयास था. एलेकजंडर के आलसे के रहस्योध घाटन ने परिवार के भीतर नाराजगी की आग को भड़का दिया, जिससे कडवी दरार पैदा हो गई क्योंकि फिलिप और स्टेला कड़ी मेहनत से कमाए गए पैसे के साथ घर लोटे, लेकिन एलेकजंडर की आलसे का पता चला. उनका गुसा स्पष्ट था, उन्होंने उससे रात का खाना चीन लिया, जिससे एलेकजंडर को अपने घर के आसपास के जंगल में जीविका की तलाश करने के लिए प्रेरित किया गया, एक व्यर्थ प्रयास जिसने उसे बीमार और निराश कर दिया, जैसे ही फ्रांसेस न अरिक्षणों ने उसे ग्राहक सेवा की कठोर वास्तविक्ताओं से अवगत कराया, जिससे उसे विनमरता और सहानु भूती का परिवरतनकारी एहसास हुआ, अपनी नई समझ से उतसाहित होकर, उसने अपनी नई भूमिका में उतकृष्टा हासिल करने के लिए द्रिड सं कल्प करते हुए, अपने प्रयासों को दोगुना कर दिया. हाला कि उनके संघर्षों के बीच, फिलिप की एक लापरवा टिपणी ने दबे हुए रहसियों को उजागर करने की धमकी दी, जिससे एनुरक्सिया के साथ स्टैला के पिछले संघर्षों का परदापाश हो गय एनुरक्सिया के साथ स्टैला के पिछले संघर्षों के रहसियोध घाटन ने परिवार को सदमे में डाल दिया, जिससे फ्रांसिस अपराद और भ्रम से जूज रहा था. जैसे ही उसने सवाल किया कि स्टैला ने उस पर जल्दी विश्वास क्यों नहीं किया, भाई बहनों ने अपने अनुपस्थित पिता का सामना करने का अवसर जबत कर लिया और अपने अतीत के घावों को उजागर कर दिया. आरुपों के ओडने के साथ, भाई बहनों ने अपने जीवन के उनक्षणों को याद किया जब फ्रांसिस की अनुपस्थिती ने उन्हें असुरक्षित और अकेला छोड़ दिया था. एनुरक्सिया के साथ स्टेला की लड़ाई, अलिकजिंडरिका कानून के साथ संगधर्ष और अस्पताल में फिलिप की कठोर परीक्षा, ये सभी फ्रांसिस की उपेक्षा की दर्दनाक याद दिलाते हैं. शिकायतों की अदालत में एक प्रतिवादी की तरह महसूस करते हुए, फ्रांसिस पीछे हट गए, उनके आरोपों के बोज तले उनकी सुरक्षा ढह गई. उनके सामुहिक दर्द का बोज सहन करने में असमर्थ, वो कमरे से भाग गया, उसका दिल पश्चाताप से भारी हो गया. फिर भी, उथल पुथल के बीच, आशा की एक किरन उभरी, जब फिलिप ने अंतता मालेक के खिलाफ एक स्टैंड लिया, उनकी प्रतिद्वंद्विता ने एक अप्रत्याशित सोहार्थ का मार्ग प्रशस्त किया. कलेक्टर प्रशिक्षकों के प्रति अपने साजहा जुनून के माध्यम से उन्होंने एक अप्रत्याशित बंधन बनाया. पारिवारिक गतिशीलता में बदलाव के बीच, अलिक जिंडरे के आश्चरे जिनक प्लंबिंग कौशल ने फ्रांसिस को प्रभावित किया, जिससे नया सम्मान मिला. अलिक जिंडरे की अपरम परागत सीखने की विधियों ने उनकी संसाधन शीलता और अप्रयुक्त क्षमता को उजागर किया. मोनाकों में, हुआन कालोस की दलाली ने वित्तिय संकट की अफवाहों को उजागर किया, जिससे बेईमानी का संधे पैदा हुआ. सच्चाई को उजागर करने के लिए द्रिड संकल्पित, हुआन कालोस ने फेरुश्यों की गतिविधियों की जांच की. पारिवारिक मेल मिलाप के बीच, फ्रांसिस ने एक पिता की रूप में अपनी कमियों के लिए माफी मांगी, अपनी मा की बीमारी और माता पिता बनने के संधर्ष का बोज साजा किया. गलत फेहमियों के बावजूद, भाई बेहनों को अपने पिता के शब्दों में सांत्वना मिली, जिससे उनका बंधन मजबूत हुआ. एकता को अपनाते हुए, परिवार ने साजा जिम्मेदारियों का सामना किया, हसी और यादों के क्षणों को संजोया. स्टेला को सहकर्मियों के साथ सोहार्थ पूर्ण व्यवहार मिला और फिलिप और मालेक की साजिदारी ने उनके वित्तिय भविश्य के लिए आशा जगाई. हाला की, हुआन कालोस के अप्रत्याशत आगमन से उनकी नाजुक शांती बिखर गई, उनकी अशुब उपस्थिती ने उनकी नई शांती पर अनिश्चित्ता की छाया डाल दी. तनाव बढ़ने के साथ, फ्रांसिस को एक असंभव विकल्प का सामना करना पड़ा, हुआन कालोस की चुप्पी की कीमत चुकानी होगी या सच्चाई का डटकर सामना करना होगा. जैसे ही भाई बहन वापस लोटे, हुआन कालोस ने एक चौकाने वाला रहस्योध घाटन किया, परिवार के कर्ज को कम करने के लिए अर्जिंटीना में अपनी संपत्ती बेच दी. हालां कि अपने धोखे को उजागर करने के लिए प्रेरित होकर, फ्रांसिस ने अपने बच्चों को और अधिक पीरा से बचाने के लिए अपनी शंकाओं को छिपाते हुए, साथ खेलने का विकल्प चुना. उसके धोखे का बोज फ्रांसिस पर तूट पड़ा, उसका अपराद हुआन कालोस के साथ स्टेला के भविश्य की चिन्ताओं से बढ़ गया. मार्गोए राइट और फेरुश्यों पर विश्वास करते हुए, उन्होंने अपनी बेटी की रक्षा के लिए सामने आने का संकल्प लिया. हालांकि, फ्रांसिस के विरोध के बावजूद हुआन कालोस ने जल्दबाजी में स्टेला को भगा दिया. फ्रांसिस ने आसन विवा को रोकने के लिए अपने बेटों को एक जुट किया, लेकिन हुआन कालोस ने उनके कॉल को रोक लिया और दिखावटी स्ने के साथ विरोध प्रदर्शन को छुपाया. जैसे ही समारों शुरू हुआ, स्टेला को हुआन कालोस की असली पहचान केविन लेपोत्रे के रूप में पता चली, जो उसके धोखे से जूज रहा था. संदे के बावजूद, हुआन कालोस ने उसे आगे बढ़ने के लिए राजी किया, जब तक कि उसके परिवार ने हस्तक्षिप नहीं किया, जिससे वैवाहे कानंद का पहलू बाधित हो गया. गणना के क्षण में, फ्रांसिस ने हुआन कालोस के धोखे के बारे में स्टेला को सच्चाई बताई, और उन्हें सबक सिखाने के लिए उसने जो विस्तृत मुखोटा तयार किया था, उसे उजागर कर दिया. हैरान और धोखा खाय स्टेला का गुस्सा फूट पड़ा, जिसकी परिनती हुआन कालोस के चहरे पर एक जोरदार थपड के रूप में हुई, जब वो अपने भाई बहनों के साथ अपने पिता की उपस्थिती से पीछे हट गई, तो उनका भरोसा तूट गया और मरम्मत स परे हो गया, अपने अलगाव के बाद, फ्रांसिस ने अपने एकांत में साथ बना पाई, अच्छूते मासिक चैक और कांच के कटोरे में संरक्षित यादों के माध्यम से अपने तूटे हुए परिवार के अवशेशों से चिपके हुए, फिर भी भाग्ये ने हस्तक किया, क्यूंकि फेरुश्यो द्वारा आयोजिते का कस्मिक मुठ भेड ने फ्रांसिस को स्टेला के जनम दिन के लिए फूल लेकर अपने बच्पन के घर वापस भेज दिया। के सामुहे खेद को महसूस करते हुए, फ्रांसिस ने एक अंतिम जैतून शाखा का विस्तार करने का आवसर जबत कर लिया, स्टेला को फूल अर्पित किये और हार्दिक माफी मांगी। झाल